तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 9 की poem no.2 अब इस chapter की पहले मैंने already English से chapter no.1, chapter no.2 plus chapter no.1 की poem मैंने अप्लोड कर दी है अगर आपने उन chapters को अभी तक नहीं देखा है यार तो इसी वीडियो की description box में आपको link मिल जाएगी वहाँ पर click करके आप simply हमारी वीडियो को देख सकते हो या आप YouTube की search box में जाके chapter का नाम slash educational hikes करके search कर सकते हो हमारी वीडियो आपको top पर मिल जाएगी अगर आप नए visitor हो हमारे चानल पर आठ तो subscribe बटन को press कर देना और bell icon को भी दबा देना ताकि हमारी वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिले तो चलिए start करते हैं chapter number wind की line by line Hindi explanation अब ये पूरा chapter है क्या इसके बारे मैं आपको थोड़ा सा overview देता हूँ यहाँ पर देखो कुछ लिखा गया है यहाँ पर लिखा गया है कि the wind blows strongly and causes a lot of destruction how can we make friends with it यहाँ पर कहा गया है कि जो आधी होती है जो बहुत तेज हावा चलता है वो बहुत तेज से चलता है और बहुत ज़ादा नुक्षान भी करता है हम इस आधी को इस तेज हावा को कैसे अपना दोस्त बना सकते है यही हम इस पूरे poem में पढ़ने वाले है अब मैं आपको वो चीज बताने वाला हूँ जो आपको किसी भी वीडियो में नहीं बताया गया होगा क्या यह जो poem है न विंड वाला इसमें यार इसकी एक implied meaning है मतलब इस particular poem की एक internal meaning है यहाँ पर wind को compare किया गया है difficulties से जैसे जो आधी होती है न वो कमजोरों को नुक्सान पहुचाती है लेकिन जो मजबूत लोग होते हैं उनको कुछ भी नहीं कर पाती है सेम ऐसे ही इंसान के life में जो problems होती है problems उन्हीं को आती है जो कमजोर होते हैं जो लोग मजबूत होते हैं जो उन problems की सामना करना जानते हैं उन्हें उस problem से कोई भी फरक नहीं पढ़ता है तो इतना मान के चलो इस poem में हम पढ़तो रहे हैं wind के बारे में लेकिन poet ने इस wind को compare किया गया है इंसान की जीवन में आने वाली जो difficulties है ना उनसे compare किया गया है तो चलिए start करें अब इस particular poem में ना यार जो poet है वो wind से बाते कर रहा है क्या बाते कर रहा है चलिए हम देखते हैं wind come softly poet कह रहा है कि wind तुम धीरे धीरे आओ don't break the sutters of the windows तुम मेरे खिडकियों के जो sutter लगे है ना उनको तोडो मत तुम धीरे धीरे आओ don't scatter the papers जो मेरे room में paper रखे है ना तुम उनको मत बिखराओ मतलब तुम धीरे धीरे आओ तुम इतना तेज ना आओ कि मेरे room में जो paper रखे हैं वो एकदम बिखर जाए don't throw down the books on the self जो मेरे आलमारी के खानों में जो मेरे self पे जो books रखी गई है ना उन books को तुम मत गिराओ don't throw down there look what you did ये देखो तुमने क्या कर दिया you threw them all down तुमने इन सारी चीजों को गिरा दिया तुमने मेरे books को गिरा दिया तुमने पूरे papers को बिखरा दिया तुमने मेरे windows के sutters को तोड दिया you tore the pages of the books तुमने मेरे book के पन्नों को क्या कर दिया tore कर दिया tore का मतलब फार दिया you brought rain again तुम देखो फिर से बारिस ले आये हो you are very clever at poking fun at weaklings यहाँ पर poet कह रहा है कि तुम बहुत ही चालाख हो तुम क्या करते हो तुम fun poke करते हो मतलब तुम मजाक उड़ाते हो किसका मजाक उड़ाते हो weaklings का जो लोग कमजोर है उनका तुम मजाक उड़ाते हो उनको तुम क्या करते हो उनको तुम नुकसान पहुचाते हो फ्रेल, krumbling houses तुम क्या करते हो फ्रेल, फ्रेल का मतलब जो कमजोर जो डगमगाते हुए जो घर है तुम उनको तोड देते हो तुम जो crumbling doors है तुम जो आप ऐसे दर्वाजे जो बस तूटने वाले हैं या जो बस कमजोर हैं, उनको तुम गिरा देते हो, उनको तुम तोड़ देते हो, जो rafters है ना, rafters का मतलब क्या होता है, बल्लियां, जो नए-ने घर बन रहे होते हैं, तो आप देखते हो, लकडियों की बल्लियां लगी होती हैं, तो उसी को हम rafters कहते हैं, तो कहा गया है, कि जो कमजोर बल्लियां होते हैं जो कमजोर राफ्टर्स होते हैं तुम उनको क्या कर देते हो तुम उनको भी गिरा देते हो क्रम्बलिंग वुड जो कमजोर लकडियां होते हैं तुम उनको भी गिरा देते हो तुम उनको भी बरबाद कर देते हो क्रम्बलिंग का मतलब बरबात कर देते हो या तोड़ देते हो क्रम्बलिंग बॉडिस तुम कमजोर लोगों के सरीर को भी क्या कर देते हो तोड़ देते हो क्रम्बल कर देते हो क्रम्बलिंग लाइप्स तुम लोगों की जिन्दगियां बरबात कर देते हो तुम लोगों के दिल तोड़ देते हो मतलब उनका रिदय इतना मुलायम है कि जब भी कोई परशानी आती है तो वो सह नहीं पाते हैं और इसकी वज़े से वो क्या हो जाते हैं बहुत ही कमजोर से पड़ जाते हैं तो समझ पार हो गी नहीं feeling आ रही है की नहीं आपको बस feel करते जो भाई the wind god winnows and crushes them all जो wind god है जो ये जो हवा के देवता है न वो क्या करते हैं वो winnows करते हैं मतलब छाट देते हैं कमजोर लोगों को और कमजोरों को छाट के क्या कर देते हैं crushes them all उन सारी चीजों को खत्म कर देते हैं जो चीजे कमजोर है तो आधी आती है तो normal सी बात है न जितनी भी कमजोर चीजे हैं वो उड़ जाती है या वो तूट जाती है he won't do what you tell him अब यहाँ पर poet बता रहा है कि जो तुम कहोगे जो wind god को तुम कहोगे कि धीरे धीरे आओ तो wind god ऐसा नहीं करेंगे मतलब wind god वो नहीं करेंगे जो तुम उन्हें कहने करने को कहोगे इस line में यही कहा गया है कि he won't do what you tell him मतलब जो wind god है वो ऐसा नहीं करेंगे जैसा तुम कहोगे उनकी जैसी मरजी होगी वो ऐसा ही करेंगे इसलिए so come let's build strong houses इसलिए चलो हम अपने घरों को मजबूत बनाएं let's joint the doors firmly अपने घरों के दरवाजे को ना क्या करें हम मजबूती से fix करें practice to firm the body और हम practice करें और हम courses करें कि हम अपने सरीर को भी क्या करें मजबूत बनाएं make the herd steadfast हम अपने दिल को क्या करें मजबूत बनाएं ताकि जब छोटी मोटी हवा चले या आधी आये तो हमारा जो दिल है हमारी जो body है उसको कोई भी नुकसान ना पहुचे do this अब poet आगे कह रहा है कि तुम बस इतना कर लो क्या कर लो तुम अपनी body को अपने दरवाजों को अपने घरों को मजबूती से बनाओ इससे क्या होगा wind God will be friend with us जो ये wind है जो तेज से चलता है और लोगों को नुकसान पहुचाता है वो तब नुकसान नहीं पहुचा पाएगा जब हम अपने घरों को अपने दरवाजों को अपने body को मजबूत बना के रखेंगे the wind blows out weak fires कहा जाता है न कि जो हवा है वो क्या कर देती है जो कमजोर आग है जो छोटी मोटी आग है उसको बुझा देती है लेकिन अगर आधी चलती है तो he makes strong fire rover and flourish क्या कर देती है जब बहुत तेज से आधी चलती है तो जो छोटी मोटी आग होती है वो तो बुझ जाती है लेकिन जो बहुत बढ़ी आग लगी होती है जैसे जंगल की आग हो गई तो हवा चलती है तो वो और भी तेज से जलने लगती है वो और भी तेज से क्या होने लगती है rover and flourish rover का मतलब दहाणने लगती है और flourish का मतलब और भी बढ़ जाती है आग his friendship is good यहाँ पर पोयट कह रहा है कि अगर हम wind god से दोस्ती कर लेंगे तो इसकी दोस्ती तो बहुत अच्छी है we praise him everyday हम wind god को क्या करेंगे हर दिन praise करेंगे हम उसकी सराहना करेंगे क्यों सराहना करेंगे क्योंकि wind तेज आती है तभी तो हम अपने घरों को अपने body को और अपने दिल को मजबूत बना के रखेंगे that means overall इस particular poem में क्या बताया गया है ये बताया गया है कि जो आधी चलती है आधी तो भाई जैसे normal चलती है वो तो चलेगी इसके लिए हम क्या कर सकते हैं हम अपने घरों को मजबूत बनाए हम अपने दर्वाजों को मजबूत बनाए हम अपने खिड़कियों को मजबूत बनाए ऐसे ही same ऐसे ही अगर हमारी life में problems आती हैं तो हम उससे डर के भागे नहीं हम अपने आपको मजबूत बनाए हम उसका सामना करें तो this is all about the poem और इस poem को लिखा है बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी और अगर कोई भी दिक्कत इस particular poem में आती है तो you can comment below and ask me मिलते हैं अपने अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद